मानव मूल्यों में जीता है, मूल्य विहीन मानव नहीं है। व्यक्ति का व्यक्तित्व न्याय प्रदायी क्षमता से प्रदर्शित होता है। केवल उत्पादन ही मानव जीवन के लिए सर्वस्व नहीं है। जीने देना ही जीना है, जीने दो और जियो। प्रत्येक मानव भय मुक्ति के लिए प्रयासरत है। समझना ही देखना है, देखना ही समझना है। मानव में शरीर की आवश्यकता निश्चित व सीमित है। शरीर की आवश्यकता पूर्ति के लिए साधन भी पर्याप्त है। मानव में वर्ग विहीनता जन्म से होता है। मानव मानव के साथ सुखी होने के लिए व्यवहार करता है। मानव में अखंडता के लिए मानवीयता ही एकमात्र शरण है। सत्ता में अनुभव करने के लिए सबके पास समान अवसर है। मानव सुखधर्मी है, मानव का धर्म सुखी होना है। व्यवहार मानव जीवन का अविभाज्य अंग है या मानव व्यवहार विहीन नहीं है। जिसके पास जो होता है, वह उसे बांटता है। विनिमय मानव जीवन में अनिवार्य प्रक्रिया है। हमारे सुखी या दुखी होने का कारण हम स्वयं ही होते हैं। व्यवहार के बिना मानव का कार्यक्रम सिद्ध नहीं होता है। जो घटनाएँ स्वयं के लिए वेदना का कारण है, वही दूसरों के लिए भी वेदना का कारण है। ये स्वीकार करना ही संवेदना है। प्रत्येक मानव प्रकृति का अभिन्न अंग है। प्रत्येक मानव का लक्ष्य विहीन कार्यक्रम नहीं है। स्थान एवं वस्तुओं का संपत्तिकरण अस्थायी है। मानव के द्वारा किया गया संग्रह एवं संपत्तिकरण स्वयं शरणशील है। सभी संबंध पूर्णता के लिए अनुबंध है। जागृति की यात्रा में कदम रखते ही सब पाप, ताप, शाप शांत हो जाते हैं। मानव जाति सही में एक है और गलती में अनेक है। आरोप व कल्पनाएँ अनेक होती हैं। आधार विहीनता ही आरोप एवं कल्पना है। आधार केवल प्रमाण ही है। समझदार या जागृत मानव कर्म स्वतंत्र होता है एवं फल पर, फल स्वतंत्र भी होता है। प्रत्येक मानव गलती करने का अधिकार लेकर एवं सही करने का अवसर लेकर जन्मता है। भ्रमित या नासमझ मानव कर्म स्वतंत्र होता है एवं फल परतंत्र होता है। मानव में विनिमय सामायिक है। मानव में वस्तु एवं सेवा का नियोजन सामायिक है। मानव में संपूर्ण उपभोग सामायिक है। मानव में क्षुधा पिपासा सामायिक है। बाध्यता जब कटाक्ष स्थिति में आती है, तब आचरण में प्रकट होती है।
गुरु मूल्य में लघु मूल्य समाया हुआ है, संपूर्ण मूल्य का केवल अनुभव ही है। यह सुविचार आदरणीय पूजनीय श्री ए Nagrajji द्वारा प्रतिपादित है। सह अस्तित्ववाद मध्यस्थ दर्शन। धन्यवाद।